ऐसा हो सकता है कि ये कलयुग दोबारा आया हो कभी पहले मतलब कलयुग जैसे अभी चल रहा है तो ये कौन सी किसी और साइकिल का हो?
मतलब ये कौन सी साइकिल?
तो इस पे मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग बात सुन तो ये जो चार काल है देखिए वेस्टर्न कल्चर जो है ना उसमें वो लोग मानते हैं कि टाइम लीनियर होता है।
हाँ।
वेस्टर्न कल्चर में माना जाता है कि टाइम लीनियर होता है। हमारे में कहते हैं कि काल चक्र होता है। आप डिफरेंस ऑफ बिलीफ देख रहे हैं कि उनके लिए टाइम ऐसे चलता है और हमारे लिए टाइम ऐसे चलता है। हमारे लिए टाइम साइक्लिक है। जो मैंने अभी आपको बताया कि कलयुग के बाद फिर सतयुग आएगा तो फिर से चालू होगा, है ना। आपकी, आपके कमरे में लगी घड़ी, आपके हाथ में पहनी घड़ी गोल होती है, मतलब टाइम साइक्लिक होता है, टाइम बार बार घूम के आता है। तो मैंने दो लाइनें लिखी थी कि जहां से चले थे फिर वहीं आकर ठहरे हैं, एक उम्र लग गई समझते कि दुनिया गोल है। तो समय गोल है, पहली बात। दूसरी, तो एक बार ऐसा हुआ था कि कृष्ण जी के पास, इस युग खंड में बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, इसके बाहर क्या हुआ, multiverse है ये, है ना। तो कृष्ण जी के द्वारपाल दौड़ते हुए आए द्वारका में, तो आ, उनका दरबान वॉचमैन, वो दौड़ते हुए अंदर आया कृष्ण जी के पास और बोले वो ब्रह्मा जी आए आपसे मिलने। तो कृष्ण जी बोले अच्छा, उनसे पूछ क्या होगी कौन वाले ब्रह्मा जी हैं वो। तो दरबान कंफ्यूज्ड, दरबान बोले ठीक है भाई आप बोल रहे हैं मैं पूछ लूंगा। वापस चले गए, बोले वो कृष्ण जी पूछ रहे हैं आप कौन वाले ब्रह्मा हो। तो ब्रह्मा जी भड़क गए, बोले कौन वाले ब्रह्मा मतलब क्या, एक ही होता ब्रह्मा। तो फिर वो पैर पटकते हुए हटो यहाँ से और करके कृष्ण जी के पास आए। तो कृष्ण जी से पूछे कि आपने ऐसा क्यों बोला कि कितने वो होते हैं, आ, मैं कौन सा हूं। तो फिर कृष्ण जी ने असली चीज उनको दिखाई। तो जब कृष्ण जी ने उनको सारे रेल्म्स खोल दिए ना, तो ब्रह्मा जी ने देखा कि बहुत सारे लोग स्वान पे बैठ बैठ के उड़ रहे हैं, चार सिर वाले। तो बहुत सारे ब्रह्मा थे और सब आके फिर नतमस्तक हुए कृष्ण जी के, क्योंकि कृष्ण तो विष्णु अवतार है। तो ब्रह्मा जी को समझ में आया कि oh shit, I am not the only one, we have more. और ऐसी दूसरी बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी रामायण से जुड़ी आती है। तो आप, आपका जो सवाल है ना कि टाइम साइक्लिक है और हम कहाँ हैं, हम मतलब कितनी बार साइकिल है, तो ये तो हनुमान जी को भी नहीं पता है, तो हमको तो पता ही नहीं हो सकता कैसे।
ये कौन सी साइकिल है?
तो क्या है, हनुमान राम के बहुत बड़े भक्त हैं, है ना, वो मतलब वो उनके बिना जीना ही नहीं चाहते। लेकिन जब रामायण खत्म होता है तो राम को तो वापस जाना है विष्णु अवतार में, लेकिन हनुमान जो है वो सेवन इमॉर्टल, सात चिरंजीवी में से एक है, तो उनको तो युग में यहीं रुकना है इसी पृथ्वी में। अब ये तो नियति है कि राम को जाना ये भी नियति है और हनुमान को रुकना ये भी नियति है, लेकिन हनुमान इतने बलशाली हैं कि उनको समझाए कौन।
वो तो राम के लिए राम से भी लड़ने को तैयार हैं, है ना? तो राम क्या करते हैं कि तो ऐसा इस बार भी हुआ कि त्रेता युग में राम को वापस लौटना था। हनुमान बोले हो ही नहीं सकता प्रभु, या आप यहाँ रहेंगे या मैं आपके साथ चलूँगा, मैं आपकी सेवा करूँगा। तो उन्होंने जमीन पे एक छोटा सा क्रैक बनाया जब हनुमान नहीं देख रहे थे तो राम ने, और उन्होंने अपनी एक अंगूठी उतारी और उसके अंदर गिरा दी। और राम जी ने बोला कि ओह उप्स, हनुमान हनुमान मेरी अंगूठी गिर गई, प्लीज ले आइए। हनुमान सूक्ष्म रूप में उस क्रैक के अंदर घुस गए। अब वो जाते गए जाते गए जाते गए जाते गए, वो पाताल लोक में पहुँच गए। पाताल लोक में उनको शेषनाग मिले। तो शेषनाग बोले यहाँ क्या कर रहे हैं आप महाराज? तो बोले वो मेरे राम की अंगूठी गिर गई, ढूंढ रहा हूँ, मिली नहीं रही है। तो शेषनाग मुस्कुराने लग गए। तो हनुमान जी ने बोला कि आप क्यों हंस रहे हैं? बोले आप फिर बुद्धू बन गए इसलिए। बोले मतलब? बोले वो देखिए, जब वो पलटे ना तो वहां अंगूठियों का पहाड़ बना हुआ था। तो हर बार त्रेता युग में राम ऐसे ही बुद्धू बना के हनुमान को छोड़ जाते।